IPL Mini Auction 2023 को खत्म हुए लगब एक लगब चार दिन हो गए हैं लेकिन अब तक लगातार ये auction चर्चा में बना हुआ है क्योंकि इस auction में विदेशी खिलाडियों पर जीब भर के रुपए लोटाए गए और जहां खिलाडियों के पीछे पैसा खर्च करने की बात होती है वहाँ Mumbai Indians कैसे पीछे हट सकता है Mumbai Indians ने Australia के All-Rounder Cameron Green को 16-17 करोड रुपए में अपनी टीम में शामिल किया लेकिन Mumbai Indians के सामने एक बड़ी परिशानी खड़ी होती हुई दिख रही है परिशानी ये है कि Australia और सताफरिका की बीच चल रहे टेस मैच में Cameron Green चोटिल हो गए है इस मैच के दोरान Cameron Green को finger injury हुई उनकी उंगली की हड़ी तूड गई इसके चलते हुने Sydney टेस से बाहर होना पड़ा है Cameron Green को बल्ले बाजी करते हुए चोट लगी उस समय अन्रिक नौक के गेंदबाजी कर रहे थे और इस चोट के चलते हुने रिटाइर हट होना पड़ा Cameron Green ने अब तक इस मैच में शांदार प्रदेशन किया सतैफरिका की पारी के दोरान Cameron Green ने पांच विकेट शटका है महीं जब बल्ले बाजी का मौका आया तो उन्होंने अर्धशतक भी हाँ जमा दिया था लेकिन अब इस चोट के बाद Australia को उनकी कमी काफी जाद अखलेगी और Australia के साथ साथ Mumbai Indians की भी चिंताएं बढ़ गई होंगे खेर फिलाल अभी इस वीडियो में इतना ही है ये वीडियो आपको पसंद आए तो उसको प्लीज लाइक करें शेर करें और क्विकेट की खबरों से चुड़े रहने के लिए खबर बेबाग को सब्स्राइब करना न भूने